G S T R one filing से जुड़ा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। दोस्तों, आप सभी को पता है एक जनवरी 2021 से आपकी जो Q R M P scheme है वो लागू हो जाएगी और उससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट चेंजेस हैं वो अब पोर्टल पर होने स्टार्ट हो गए हैं। तो पहला इम्पोर्टेंट चेंज एंड अपडेट मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों, जैसे ही आप अपनी जनवरी महीने की का रिटर्न डैशबोर्ड ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा जैसे कि आपको मेरे केस में दिखाई दे रहा है। ये मैंने जनवरी महीने के लिए रिटर्न फाइलिंग की डैशबोर्ड ओपन की है। तो यहाँ पे मुझे अपनी G S T R one की जो फाइलिंग है उसका ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ केवल मुझे एक ही टेबल दिखाई दे रही है जो बात कर रही है auto drafted I T C statement G S T R two B की। तो मेरी G S T R one कहाँ गई, G S T R one क्या मेरे लिए डिसेबल हो चुकी है? तो वही चीज़ें हमें यहाँ पे समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो दोस्तों, आपके पास कुछ ईमेल्स या एसएमएस आए होंगे जहाँ पे आपके पास ये इन्फॉर्मेशन आ रही थी कि आपको डिफ़ॉल्टेड ऑप्शन के अंदर सेलेक्ट कर दिया गया है। तो मेरे केस में जो टर्नओवर है वो टर्नओवर पाँच करोड़ से कम है, तो मुझे बाय डिफ़ॉल्ट पोर्टल ने Q R M P scheme यानी कि क्वार्टरली स्कीम के अंदर शिफ्ट कर दिया है। अब मुझे क्यू आर एम पी जैसे क्वार्टरली के अंदर शिफ्ट कर दिया है तो फर्स्ट मंथ और सेकंड मंथ के लिए मुझे यहाँ पे G S T R one दिखाई नहीं देगी। आप जैसा कि देख पा रहे हैं, क्योंकि मेरी जो थ्री बी है वो भी क्वार्टरली हो गई है और मेरी जो G S T R one है वो भी क्वार्टरली हो गई है, तो मुझे जनवरी महीने में G S T R one दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि दोनों ही चीज़ें मेरे लिए क्वार्टरली हो गई हैं। जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं, मेरा एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर जो है वो पाँच करोड़ से कम है और मुझे यहाँ पे पोर्टल ने बाय डिफ़ॉल्ट क्वार्टरली के अंदर डाल दिया है। अब ये जो मुझे बाय डिफ़ॉल्ट क्वार्टरली में पोर्टल ने शिफ्ट कर दिया है, अगर मुझे Q R M P scheme के अंदर जाना है तो मैं इसके साथ आगे बढ़ जाऊंगी। लेकिन अगर मैं चाहती हूँ कि मुझे मंथली फाइलिंग करनी है, मंथली अगर आप फाइल करना चाहते हैं तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अभी मुझे अपनी G S T R one नहीं दिखाई दे रही है। अब अगर मैंने मंथली फ्रीक्वेंसी सेलेक्ट कर ली, और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो सिलेक्शन है ना, ये आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच दिसंबर से इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक के बीच में ही करना है। अगर आप इन डेट्स के बीच में यानी कि इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक अगर आप चेंज नहीं करोगे तो फिर आपकी जो डिफ़ॉल्ट फ्रीक्वेंसी है वो क्वार्टरली ही सेलेक्ट हो जाएगी, फिर आप उसे इस क्वार्टर के लिए चेंज नहीं कर पाओगे।
अब यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैंने इसे मंथली किया तो मुझे फर्स्ट मंथ, सेकंड मंथ और थर्ड मंथ में अपनी जो quarterly G S T R one, sorry monthly G S T R one की डेट्स दिखाई दे रही हैं और थ्री बी की डेट्स भी दिखाई दे रही हैं, जो कि जब मेरा क्वार्टरली था तो आप देख पाएंगे फर्स्ट मंथ और सेकंड मंथ में not applicable and third month की जो मेरी क्वार्टरली डेट्स हैं वो मुझे शो हो रही है। लेकिन जैसे ही मैंने इसको मंथली किया तो यहाँ पे first month, second month and third month की मुझे डेट्स दिखाई दे रही हैं। आप देख पा रहे होंगे कि रिटर्न ड्यू डेट्स मुझे यहाँ पे शो हो रही है तीनों ही मंथ्स की। अब आप इसको सेव करके आगे बढ़ेंगे तो वो आपसे कंफर्मेशन मांगेगा कि आप मंथली फाइल करना चाहते हैं। ये मेरा सेव हो गया है। सेव होने के बाद कंटिन्यू टू रिटर्न डैशबोर्ड में जब हम जाएंगे तो वहाँ पे अब हम सेलेक्ट करेंगे तो मुझे वहाँ पे मेरी G S T R one दिखाई दे रही है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। मुझे अब यहाँ पे G S T R one दिखाई दे रही है और मेरी G S T R one की जो ड्यू डेट है वो भी मैं देख पा रही हूँ, इलेवेंथ फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप मंथली के अंदर जाना चाहते हैं, मंथली आप अपनी G S T R one file करना चाहते हैं, मंथली आप अपनी G S T R three भी फाइल करना चाहते हैं, तो आप इस फ्रिक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज़ पोर्टल ने आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो आपके लिए फ्रीक्वेंसी सेलेक्ट कर ली है वही आपकी फाइनल हो जाएगी अगर आप इकतीस जनवरी तक इसे चेंज नहीं करोगे। तो ये काम है जो बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको करना है। पोर्टल आपको डिफ़ॉल्ट ऑप्शन में ना डाल दे, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर लीजिए। इसी के साथ साथ जो हमारी quarterly G S T R one आई है उसको आप क्वार्टरली फाइल कर सकते हैं। जो हमारी quarterly G S T R one चल रही है उस quarterly G S T R three भी, जिसमें कि टैक्स की पेमेंट आपको मंथली ही करनी होगी through P M T zero six. और क्वार्टरली के अंदर भी आपको क्या ऑप्शन दिया गया है कि मंथली आप I F F facility use करके अपने इनवॉइसेस को अपलोड कर सकते हैं फिफ्टी लाख रुपीज़ तक के, ताकि आप आगे क्रेडिट पास ऑन कर सकें। जो कि क्वार्टरली के केसेस में पहले प्रॉब्लम आती थी आईटीसी क्लेम करने में रिसिपिएंट को, तो अब यहाँ पे आपके लिए ये ऑप्शन ला दिया गया है कि आप इस फैसिलिटी को यूज़ कर सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल फैसिलिटी है, आप चाहें तो इसे यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अपनी G S T R one के अंदर ही अपने इनवॉइसेस को दिखा सकते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट छोटा सा अपडेट था। I hope ये वीडियो आपके लिए है useful. Thank you for watching.